नमस्कार दोस्तो ट्रिग्नोमेटिक के इस वीडियो स्रीज में आज हम लोग देखेंगे ट्रिग्नोमेटिक आइडेन्टिटी तो ये सर्वसमिका क्या होते हैं दोस्तो पहले हम इसको समझते हैं फिर हम इसको आगे डिसकास करेंगे ट्रिग्नोमेटिक आइडेन्टिटी को तो suppose किजिए दोस्तों कि कोई A आपको equation दिया है A square plus B square equals to 2AB यह एक equation दिया हुआ है अब यह equation A और B के किस value के लिए valid है अगर A और B के जिस value के लिए valid है तो यह equation कर लाएंगे suppose किजिए कि if A equals to 1 और B equals to 1 है तो आप इसने अगर LHS और RHS में आप देखेंगे तो LHS में 1 cal square plus B cal square हो जाएगा और RHS हो जाएगा 2 into 1 into 1 हो जाएगा तो यह हो जाएगा LHS में 1 plus 1 2 हो जाएगा और right side में 2 into 1 into 1 with 2 हो जाएगा यहाँ पे LHS RHS बराबर हो गया if A equals to 1 और B equals to 1 लेकिन अगर if A equals to 3 और B equals to 4 हो जाएगा तो दोस्तों देखें यह equation valid नहीं होगा अगर A equals to 3 हो जाएगा तो 3 square plus 4 square यह LHS हो गया इसका value आप calculate करेंगे तो 9 plus 16 is equal to 25 हो जाएगा और RHS जो होता है वो है 2AB तो 2AB का value आप 2 into 3 into 4 यह आप करेंगे तो 24 हो जाएगा यानि कि LHS 25 और RHS 24 हो गया तो LHS not equals to RHS यानि कि जो यह equation आपको दिया गया है वो जेवल A equals to 1 और B equals to 1 यानि कुछ A और B के कुछ खास value के लिए ही यह equation valid कर रहा है यानि कि यह equation कर लाएगे और suppose कि जो एक दूसरा equation आपको जो कि आप लोग जानते होंगे इस formula को A plus B का whole square A square plus B square plus 2AB अब यह जो equation है वो equation A और B के किसी ली value के लिए valid हो सकते हैं suppose कि जो इसके लिए 3 और 4 हमां अगर लेते हैं तो क्या हो जाएगा 3 LHS में क्या हो जाएगा 3 plus 4 का whole square यह हो जाएगा 7 का square equals to 749 हो जाएगा LHS में और RHS में अगर A B का 3 और 4 value को put करेंगे आप तो 3 का square plus 4 का square plus 2 into 3 into 4 इसको आप calculate करें 9 plus 16 plus 24 इसको आप calculate करेंगे तो यह भी हो जाएगा 14 है यह जो value equation है यह equation A और B के किसी भी value के लिए valid है तो ऐसा equation जो उसके किसी भी value के लिए valid हो वो कहलाता है identity और जो किसी particular value के लिए valid हो उसको हम लोग कहते है equation तो equation और identity में यही difference है कि अगर एक equation अगर कुछ particular उसके variable जो भी है यहाँ पे A और B है तो A और B के किसी particular value के value के लिए अगर वो लागू होता है यह apply होता है तो वो equation कहलाएगा और अगर वो A और B के सभी value के लिए लागू होता है अप्लाई होता है तो वो यह identity कहलाता है तो हम यहाँ पर trigonometric identity के बात करेंगे, trigonometric identity जो होते हैं, वो अगर आप जानते हैं कि 6 trigonometric ratio है, अगर किसी भी right angle में, किसी newton के respect में हम देखते हैं, तो 6 trigonometric ratio है, तो उस 6 trigonometric ratio के आपस का जो equation होगा, जो कि उस angle के हर value के लिए valid है, उसको हम कहते हैं trigonometric ratio, कैसे दोस्तों, तब किजिए कि एक यह right angle triangle है, अगर इसका यह angle theta है, अब theta के respect में, sin theta, cos theta, 10 theta, 4 theta, 6 theta, और cos theta, यह 6 trigonometric ratio होगे, और यह 6 trigonometric के आपस का जो एक equation होगा, जो theta के किसी भी value के लिए valid होगा, वो कहला आपे है, trigonometric identity, तो यहाँ पर हम 10th class level का कुछ trigonometric identity को हम यहाँ पर देखेंगे, कि कौन कौन से identity है, जिसको हमें देखना चाहिए, तो चलिए दोस्तों, देखते हैं trigonometric identities, तो suppose किजिए दोस्तों, कि यह कोई right angle triangle है, A, B, C, जहाँ पर B कोई right angle है, और C जो angle है, उसको हम थीता से remote करते हैं, और इसी angle के respect में, trigonometric ratio हैं, उसको हम लोग देखेंगे, और उसके equation और उसके identity को हम लोग देखेंगे, तो suppose किजिए कि इस ABC में, इन triangle, right angle, ABC में, आप लोग पैथागोरस theorem से वाली बात ही परिशित हैं, तो आप लोग क्या देखते हैं, कि पैथागोरस theorem क्या होता है, AB square plus BC square equals to AC square, यानि कि Lumb square plus Aadhar square equal to Karn square, इसको Lumb square बोलते हैं, इसको Karn बोलते हैं, इस थीटा के respect में, अब इस पैथागोरस theorem में, पहला जो काम करेंगा है, हम क्या करें कि इस में, इसको हम मान लेता हैं कि equation 1, अब equation 1 में, हम AB square से सधी में divide करते हैं, तो after, after dividing AB square in equation 1, इस equation में हम AB square से divide करते हैं, हमें क्या मिलेगा दोस्तों, हमें मिलेगा, AB square divided by AB square plus BC square divided by AB square बडावत AC square divided by AB square, यह हमने दोनों सेट में AB square से divide कर दिया, अब क्या होगा दोस्तों, AB by AB square हम लिख सकते हैं, equals plus BC by AB square, AC by AB square, इसको में इस तरह से लिख सकते हैं, अब देखें दोस्तों, AB by AB cancel हो जागा, यह कट जागा, अब यह क्या हो जागा, 1 का square 1 हो जागा, अब BC by AB क्या हो जागा, तो BC by AB जो होगा दोस्तों, आप देख सकते हैं, BC by AB, यह BC क्या है आपका, यह आधार है, और AB क्या है, लंब है, तो अधार भय लंब क्या होता है, cot theta, तो यह क्या हो जागा, cot theta का square, और यह हो जागा, AC by AB, AC hypotenuse है और AB, लंब है, तो यह क्या हो जागा, cos theta, इसका square, क्योंकि आप लोग 6 trigonometric ratio जिस वीडियो में बताया था, उसमें ने सारे trigonometric ratio को discuss किया था, आप उसको अच्छा से देंग लिए, तो समझ में आजागा, कि sun theta, cos theta क्या होता है, तो उस हिसाब से, यह cos theta हो गया, तो एक relation क्या हागिया दोस्तो, 1 plus cos square theta equals to cos square theta, यह आपका एक relation हो गया, यह एक relation हो गया, किसमें cot और cos theta का, यह relation, यह identity है आपका, identity मतलब theta के किसी value के लिए, जो new code है उसके लिए valid होगा, लेकिन यह valid किसके लिए नहीं होगा, तो चुकि, cos theta, cos theta equals to 0 के लिए valid नहीं होता है, और परिवासित है, इसलिए इसमें सभी value include होगे, except क्या होगा, theta greater equals to, less than equals to 90 degree, or equal to, or greater equals to 0 degree, but not equal to 0 degree, theta इस कोनों के लिए valid है, 0 से बराब, और 90 degree से छोटा और बराबर, क्योंकि theta जो है, cos theta 0 के लिए, cos theta 0 क्योंकि undefined होता है, तो उसके लिए यह valid नहीं है, बाकी core theta 0 के लिए, core theta भी undefined होता है, और cos theta भी undefined होता है, तो इसलिए, 0 अब छोड़के बाकी सभी angles के लिए, यह equation valid है, तो यह आपका यह पहला identity है, चलिए दोस्तों, दूसरा बेखते हैं, दूसरे technometric identity प्राप्त करने के लिए दोस्तों, इस equation में हम, AC squared से divide करेंगे, तो दूसरे के लिए, after dividing equation 1 by AC squared, तो AC squared से divide करेंगे, चाहोगा, AB squared by AC squared, plus BC squared by AC squared, equals to AC squared by AC squared, आप इसको आप click सकते हैं, दूस्तों, AB by AC squared, plus BC by AC squared, plus, यह हो जागा, AC squared, AC squared कर जागा, तो यह one हो जागा, अब आप इस triangle से, आप AB by AC करेंगे, पता कर सकते हैं, क्या होगा दूस्तों, AB क्या है, लंब है, और AC क्या है, है, हैपटनूज है, तो P by H होता है, तो कि यह P है, यह B है, और यह H है, तो P by H क्या हो जाएगा, sin theta, तो यह हो जाएगा, sin squared theta, plus, BC by AB, BC क्या है, B और H, B by H, cos theta, तो cos squared theta, equals to 1, यादि कि sin squared theta, plus cos squared theta, equals to 1, यह आपका, दूसरा trigonometric ratio हो गया, तो पहला क्या आया था, दोस्तो, यहाँ के मैं लिख दता हूँ, 1 plus, cos squared theta, equals to, cos squared theta, जहाँ पर theta क्या था, तो theta था, 0 से बरा, और 90 से, और equals to 90, यह theta, दूसरा क्या आया, दूसरा आया, sin squared theta, plus cos squared theta, equals to, 1, अब यहाँ पे आप दे सकते हैं, जो की theta जो है, दोनों में, वो सभी angles के लिए, 0 degree के लिए, और 90 degree के लिए वे valid होता है, क्योंकि sin और cos, 0 और 90 के लिए परिभासित है, तो इसमें theta के सभी value के लिए, 0 से 90 के लिए, यह equation valid है, यह identity सभी angles के लिए, जब सभी angles के लिए valid है, तो दूसरा इक्टा हो जाएगा, sin squared theta, plus cos squared theta, equals to, 1, जिसमें 0 से theta बराबर, और 90 से छोटा बराबर होगा, यह दूसरा technometric identity हो गया, अब तीसरा identity हम देखते हैं, तो तीसरा identity देखने के लिए दोस्तों, यह equation में, BC squared से divide करेंगे, तो क्या किया आप हमें, यह जो AB squared, BC squared, AC squared, तो पहले AB squared से divide कर दिया, फिर c square से divide कर दिया, अब बचा, bc square और हम, इस भाओ bc square से divide कर दिया है, तो bc square से divide करने के लिए क्लिए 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 हो जाएगा, दोस्तों, अगर आप करेंगे, तो आसा पूर्च किजिए लिए, after dividing equation by bc square, bc square से aगर आप divide करेंगे ये तीसे हे के लिए, तो क्या होगा AB by BC का whole square हो जाएगा plus BC square by BC का square हो जाएगा AC by BC का whole square हो जाएगा अब आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों कि AB by BC AB by BC क्या हो जाएगा? 10 theta AB P by B यह हो जाएगा 10 square theta और plus BC by BC क्या जो तर जाएगा तो 1 हो जाएगा equals to AC by BC AC मतलब H by BC यह हो जाएगा 6 H by B क्या होता है? 6 theta यह हो जाएगा 6 square theta यानि कि आपका तीसरा जो टिगनोमेटिक रेशियो बना वो 1 plus 10 square theta equals to 6 square theta इसमें एंगल क्या हो जो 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 90 degree से less होगा और 0 degree और इसके बराबर होगा तो कीसरा एडेंटिक हो गया आपका 1 plus 10 square theta equals to 6 square theta जिसमें theta क्या है? तो 0 के बराबर आपर और less than 90 degree यह तीन एडेंटिक जो की मेन है आपको परिक्षा में पूछे जाते हैं आप इसको अच्छे से समझीए और इसके expression जो भी आते है question उसको आप बनेगे तो मुझे लगता है दोस्तों कि आप समीकरन और सब्समीका के अंतर समझ गए होंगे और कुछ जो trigonometric ratio है जो particular 3 terms class level पर आते हैं उसको भी आप लोग अच्छे से समझ गए अब चलिए दोस्तों दिसके इसके एक question बनाके ताकि आपका concept और अच्छे से clear हो सके दो question है कि prove that 6 theta into 1-sin theta into 6 theta plus 10 theta equals to 1 अब आपको इसमें से किसी एक का प्रियोग करके इस equation को LHS को RHS यानी की 1 के बराबर फुरूप्त बना है तो आप LHS से ले लिए LHS के आए 6 theta 1-sin theta into 6 theta plus 10 theta अब हम इस cos theta और 10 theta को sin और cos के रूप में depth करते हैं तो आप जामते हैं कि 6 theta को क्या लिख सकते है 1 by cos theta 1-sin theta को RGT जिराने देते हैं और से theta को फिर यहां पर 1 by cos theta लिख देते हैं और 10 theta को sin theta by cos theta लिख देते हैं जो कि sin theta by cos theta equals to 10 theta होता है यह आप जामते हैं अब यहां से आप जेट सकते हैं दोस्तों यह multiplication में हो गया क्या जागा 1-sin theta by cos theta रह जाएगा और into यह आप LCM ले लेंगे तो यह cos theta नीचे रहा जाएगा और उपर में हो जाएगा 1 plus sin theta अब चुकिए उपर में 1-sin theta और 1 plus sin theta है तो आप एक परिवला algebraic जानते हैं a-b और a-b और a-b और a-b और a-b equal to a square minus b square होता है तो उस हिसाब से 1-sin theta और 1 plus sin theta क्या हो जाएगा 1-1k square minus sin square theta equals to और cos और cos आपस में multiply हो जाएगा तो cos theta हो जाएगा cos square theta हो जाएगा अब 1k square to 1 ही होगा तो 1-sin square theta divided by cos square theta हो जाएगा अब यहाँ से अगर दोस्तों यह equation जो identity 2 है यह आप इसको formula भी कह सकते है क्योंकि इस identity को generally लोग formula की तरह treat करते है formula भी होई है तो अगर formula no.2 को आप यूज करना चाहे sin square theta plus cos square theta equals to 1 होता है जहाँ से cos square theta आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगा sin इधर चला जाएगा 1-sin square theta हो जाएगा यही तो आपका RHS में है this equals to RHS यही आपका a equation problem सीथ करने के लिए दिया था जिसको आपने formula no.2 से use करके आपने सीथ कर दिया तो इस तरह से कुछ questions आपके book में है उसको आप बनाएगा तो trigonometric identity का जो भी problem है आपको निश्चितरूप से clear हो जाएगा तो दोस्तो मुझे लग रहा है कि trigonometric identity के maximum concept आपको clear हो गएंगे फिर भी आपको कुछ doubt आदा है तो आपको मारे comment सक्षण निश्चितरूप में लिखेंगे और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को निश्चितरूप से like कीजिए अपने दोस्तों में share कीजिए और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को निश्चितरूप से subscribe कर दीजिए मिलते हैं एक्स वीडियो में जिसमें हम लोग trigonometric का वीडियो में height and distance को देखेंगे क्योंकि बाकि सब बेसकी concept अब इसमें clear हो चुका है अपना ख्याल रखें बाई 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 दोस्तों